हेलो बच्चों, welcome back to our channel. आप लोगों को आज मैं बताने जा रहा हूं कि कैसे आप लोग Sainik School का फॉर्म भरेंगे। A I double S double E two thousand twenty three यानी कि all India Sainik school entrance exam की डेट्स आ चुकी हैं, फॉर्म आ चुकी है। Last date thirtieth of November है, तीस नवंबर को आखिरी डेट है। तीस नवंबर तक आपको अपना फॉर्म फिलअप करना है। तो मैं आप लोगों को फटाफट से बता देता हूँ कि किस तरीके से फॉर्म भरा जाएगा। आपको सबसे पहले क्या करना है, आपको एक नया टैब खोलना है गूगल क्रोम पे या जहाँ पर भी जो भी वेब ब्राउज़र आप यूज़ करते हैं। उसके बाद आपको सिंपली टाइप करना है A I double S double E और वहाँ पर आपको सर्च कर देना है। उसके बाद आप नीचे जाएंगे तो आपको दिखाई देगा कि यहाँ पर एक वेबसाइट दे रखा है फर्स्ट नंबर पे, जिसका नाम है A I S S double E dot N T A dot N I C dot in. ये ही ऑफिशियल वेबसाइट है, यहीं पर सारा डेटा मिलता है आपको Sainik School के रिगार्डिंग। तो आपको क्या करना है, इसको क्लिक करना है। ये जब खुलेगा तो ये मेन वेबसाइट आ चुकी है आपके सामने Sainik School एंट्रेंस एग्ज़ाम की। Sainik School का जो एग्ज़ाम है वो एन टी ए यानी कि नेशनल टेस्टिंग एजेंसी कराती है एग्ज़ाम। उन्होंने ये फॉर्म निकाला है। फॉर्म आने में थोड़ा लेट हो गया इस बार, बट I think कि एग्ज़ाम पोस्टपोन नहीं किया, ये बहुत अच्छा काम किया इन्होंने। तो एग्ज़ाम आप लोगों का एट्थ ऑफ जनवरी को है, इसलिए फॉर्म आपको थर्टीथ नवंबर तक भरना है ताकि एक महीने के अंदर में आपको एडमिट कार्ड भी मिल जाए और आपको आपका सेंटर भी मिल जाए। तो सिंपली आपको क्या करना है, आप यहाँ पर देख रहे होंगे पब्लिक नोटिस में यहाँ पर एक पब्लिक नोटिस दिया हुआ है, इसको क्लिक करेंगे तो आपको एक पीडीएफ मिलेगा जिसमें सारा डिटेल दिया हुआ है कि कब फॉर्म भरना है, फॉर्म की फ़ीस क्या है। जैसे कि फॉर्म की जो फ़ी है वो जनरल के लिए सिक्स फिफ्टी है, पर एस टी एस सी के लिए फाइव हंड्रेड रुपीज़ है, और ओबीसी जनरल दोनों का ही सेम है, मतलब जनरल ओबीसी दोनों के लिए जो फ़ी है वो सिक्स हंड्रेड फिफ्टी है। तो इसको अभी आपको टच करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि अभी आप सीखने आए हो कि फॉर्म कैसे भरना है। तो सिंपली आप नीचे जाओगे तो यहाँ पर दिखाई देगा A I S S double E two thousand twenty three application form. इस पर आपको सिंपली क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक करोगे तो ये एक नया पेज खुलने वाला है। तो यहाँ पर आपका जो ब्राउज़र है वो क्या बोलेगा, वो बोलेगा कि देखो ये जो वेबसाइट आप खोले हो इस वेबसाइट से किसी दूसरे वेबसाइट में आप शिफ्ट हो रहे हो, तो इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, आप सिंपली ओके कर सकते हो। ठीक है, तो नया एक पॉपअप खुलेगा जिसमें आपको जिसको आप जिसमें आपको all India Sainik school entrance exam का आपका ये मेन वाला रजिस्ट्रेशन पेज खुल जाएगा। तो सिंपली आपने कुछ नहीं किया, आपने वहां पर क्लिक किया लिंक को और आपका एक नया पेज खुला। इस पेज में आप देख रहे होगे तो यहाँ पर लिखा हुआ है स्टेप्स टू अप्लाई ऑनलाइन। तो ऑनलाइन अगर आप ये फॉर्म भर रहे हो तो वो कैसे भरना है उसके लिए तीन प्रोसेस है। फर्स्ट में आपको ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा, मैं करके दिखाऊंगा आपको। उसके बाद आपको ऑनलाइन एप्लीकेशन भरना पड़ेगा। तो पहले रजिस्ट्रेशन होगा आपका, उसके बाद फिर आप एप्लीकेशन भरोगे, उसमें अपने डेटा डालोगे, अपने फ़ोटोज़ वगैरह पीडीएफ वगैरह के फॉर्म में फ़ोटोज़ वगैरह आप डालोगे उसके, जैसे आपके सिग्नेचर का फ़ोटो हो सकता है या फिर आपका पासपोर्ट साइज़ फ़ोटो, ये सेकंड स्टेप में करना है। फ़र्स्ट स्टेप में आपको खाली रजिस्ट्रेशन करना है और लास्ट में आएगा पे एग्जामिनेशन फ़ी। बहुत आसानी से आप फ़ी पे कर सकते हो। इन केस आपसे फ़ी फॉर्म फ़ी वगैरह नहीं भरा जा रहा है या फॉर्म आप भर नहीं पा रहे हो तो कोई दिक्कत की बात नहीं है। एक बार ये वीडियो आप कंप्लीट देख लो, उसके बाद आप दुकान में जाना और दुकान वाले से भी करवा सकते हो। पर ये वीडियो देखने का एडवांटेज ये होगा कि आपको एटलीस्ट पता रहेगा कि दुकान वाला कहीं गलती तो नहीं कर दे रहा है। तो यहाँ पर ये न्यू जैसे आप फॉर एग्जांपल अगर आप ऑलरेडी रजिस्टर्ड हो तब तो आपको कोई दिक्कत ही नहीं है, आपको ये वीडियो देखने की ज़रूरत नहीं है अगर आपने फॉर्म भर लिया है तो। बट अगर आपने नहीं भरा है तो आपको यहाँ पर ये न्यू रजिस्ट्रेशन ये जो दिख रहा है इस पर क्लिक करना है। यहाँ पर ये न्यू रजिस्ट्रेशन पे जैसे न्यू रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करेंगे आपको ढेर सारे इंस्ट्रक्शंस आएंगे और यहाँ पर एक डाउनलोड इन्फॉर्मेशन बुलेटिन मिलेगा। ये इन्फॉर्मेशन बुलेटिन आपको डाउनलोड करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि ये Sainik School के जो वेबसाइट है उसमें भी ये वाला इन्फॉर्मेशन बुलेटिन दिया हुआ है। अगर आपके पास नहीं है तो आप यहाँ से डाउनलोड कर लीजिए। ये काफ़ी लंबा सा I think अस्सी सौ पेज का एक पीडीएफ डाउनलोड होगा जिसमें Sainik School से रिलेटेड सारी चीज़ें दी हुई हैं। कहाँ पर स्कूल है, कौन से स्टेट में, कौन से शहर में स्कूल है, आ, क्या क्राइटेरिया है, एज क्या चाहिए रहता है, रिजर्वेशन का क्या सिस्टम है। उसके अलावा अगर आप देखोगे तो इसमें सिलेबस वगैरह सब कुछ दे रखा है, क्लास सिक्स का भी और क्लास नाइन का भी। तो ये इन्फॉर्मेशन बुलेटिन अभी डाउनलोड करने की ज़रूरत नहीं है। आप मूव ऑन करोगे तो यहाँ पर देखोगे तो सबसे पहले क्या लिखा हुआ है, please read the instructions, procedure and information bulletin carefully before you start filling the application form. तो यहाँ पर जो पहला पॉइंट लिखा है वही आपको वार्न कर रहा है, वही आपको ये बोल रहा है कि पहले तो आप इंफॉर्मेशन बुलेटिन को आप क्या करो, इंफॉर्मेशन बुलेटिन डाउनलोड करके आप इसको इंफॉर्मेशन बुलेटिन को आप देखो। एक बार मैं इसको थोड़ा जूम कर देता हूँ ताकि क्लियर क्लियर थोड़ा शो हो सके, है ना। I think इतना जूम काफ़ी होगा, एक और जूम कर लें क्या, ठीक है। अब यहाँ पर आप देखोगे तो पहला पॉइंट देख के आपको घबराने की ज़रूरत है नहीं, ठीक है। आपको ये नहीं सोचना है कि हमने तो इन्फॉर्मेशन बुलेटिन पूरा पढ़ा नहीं क्योंकि काफ़ी लंबा है, बहुत सारे पेजेस हैं उसमें। तो आपको सिंपली क्या करना है, आपको मेरे पे ट्रस्ट करना है, ठीक है, क्योंकि मैं आपका टीचर हूँ और मैं आप लोगों को पहले भी मैं बच्चों को फॉर्म फिलअप करा चुका हूँ, इसलिए डरने की कोई बात नहीं है। आपके पास अगर टाइम है तो डेफिनेटली मैं बोलूँगा आप पढ़ो, खुद से पढ़ सकते हो तो बहुत अच्छी बात है। पर क्योंकि बहुत सारे पेरेंट्स को कंफर्टेबल नहीं है इंग्लिश में तो उनको थोड़ा समझ नहीं आ सकता क्योंकि ये पूरा का पूरा पीडीएफ इंग्लिश में लिखा हुआ है, तो थोड़े डाउट्स आ सकते हैं। आ, तो मैं जो भी है सारे डिटेल्स आपको मैं बता दूंगा, पर आप पढ़ पाते हो तो बहुत अच्छी बात है। सेकेंड में देखो यहाँ पर लिखा हुआ है कि you can apply for A I S S two S S double E two thousand twenty three from the official website. जो ऑफिशियल वेबसाइट मैंने आपको अभी थोड़ा देर पहले ओपन करवाया था, तो वहाँ पर से ही हम लोग जाके यहाँ पर क्लिक करके आए थे, तो कोई दिक्कत वाली बात है नहीं, अभी तक कोई ऐसा डाउट आया नहीं है क्रिएट। फिर यहाँ पर आप देखोगे एग्जामिनेशन फ़ी दे रखा है। एग्जामिनेशन फ़ी आपको दिया हुआ है टोटल जो मैं ऑलरेडी आपको बता चुका हूँ, बट यहाँ पर भी सेम चीज़ दी हुई है कि जो जनरल है, ओबीसी है और जो डिफेंस के लोग हैं उनके लिए 650 यानी कि छः सौ पचास रुपये का फ़ी है एग्जामिनेशन, मतलब ये जो आप भरोगे अभी फॉर्म भरोगे उसमें ये फ़ी पे करना पड़ेगा। एसटी और एससी के लिए यानी कि शेड्यूल्ड कास्ट और शेड्यूल्ड ट्राइब के लिए 500 की फीस है। हाँ डेफिनेटली यहाँ पर लास्ट में लिखा हुआ है सर्विस चार्जेस, जीएसटी वगैरह लगेगा, यानी कि यहाँ पर 650 दिखा रहा है, पर जब आप पेमेंट करोगे तो 10-20 रुपये एक्स्ट्रा लग सकते हैं, ठीक है। उसके बाद फिर फोर्थ नंबर पे आप पॉइंट देखोगे तो जो एप्लीकेशन प्रोसीजर है वो तीन सिंपल स्टेप्स में फॉलो करना है। उसके डिटेल्स मैं आपको भी सिखा दूंगा, यहाँ पर आप चाहो तो बैठ के यहाँ पर ये सारा पॉज करके आप रीड कर सकते हो, या फिर आप जब वहाँ पर वेबसाइट पे खोलोगे तो आपको भी ऐसा ही पूरा फॉर्मेट दिखेगा, आप आराम से बैठ के ये सारी चीज़ें रीड कर सकते हो। मैं थोड़ा फास्ट फास्ट जाना चाह रहा हूँ ताकि ये कम से कम टाइम में ये वीडियो कंप्लीट हो जाए, इसलिए इसको फटाफट पढ़ते हैं। Step register for online form and note down system generated application number. इसमें क्या बोल रहा है कि अभी पहले स्टेप में ना आप अभी जो रजिस्ट्रेशन करोगे, जो करके दिखाऊंगा मैं, तो आपको ना एक एप्लीकेशन नंबर अलॉट होगा, तो वो एप्लीकेशन नंबर जो है वो आपको अपने पास याद रखना है, उसको गुम नहीं करना है, अदरवाइज बाद में बहुत दिक्कत होगा। प्लस आपको ना पासवर्ड जो है वो पासवर्ड भी याद रखना पड़ेगा, तो पासवर्ड और प्लस एक सिक्योरिटी क्वेश्चन है वो भी याद करना पड़ेगा। तो तीन चीजें आपको याद करनी पड़ेंगी। एप्लीकेशन नंबर रजिस्ट्रेशन के बाद ही आएगा, ठीक है। रजिस्ट्रेशन करने के बाद एप्लीकेशन नंबर आप करोगे, उसके बाद आपको पासवर्ड भी याद करना है और ये आपका सिक्योरिटी क्वेश्चन भी आपको याद करके रखना है, क्योंकि बाद में अगर बाई चांस पासवर्ड भूल गए तो सिक्योरिटी क्वेश्चन यूज करके आप पासवर्ड चेंज कर पाओगे। और ये दोनों ये तीन चीजें आप शेयर हर किसी के साथ मत करना, आप सिर्फ उन्हीं के साथ शेयर करना जिनके साथ आप कंफर्टेबल हो, जिनके साथ आपको लगता है कि कोई दुश्मनी नहीं है, क्योंकि किसी के पास दुश्मनी होगा तो वो पासवर्ड यूज़ करके हो सकता है आपका एप्लीकेशन में कुछ गड़बड़ कर दे, फिर बाद में एडमिशन टाइम दिक्कत है। अदरवाइज आप अपने टीचर या फिर अपने दोस्त या उनके साथ शेयर कर सकते हो जिन पे आप ट्रस्ट करते हो। उसके बाद सेकेंड जो स्टेप है एप्लीकेशन फॉर्म का, complete the application form. Candidate can log in with the system generated application number and created password for completing the application form. इसमें क्या होगा मैं बताता हूँ। पहले आपने रजिस्ट्रेशन किया, उसमें आपको एक एप्लीकेशन नंबर और पासवर्ड मिलेगा, मैं करके दिखाऊंगा, ठीक है। अभी थोड़ा स्टार्टिंग में हो सकता है आपको डाउट आ रहा हो कि क्या ही बोल रहे हो सर, फील नहीं आ रहा। फील अभी आएगा जब मैं अभी करके दिखाऊंगा। पहले आपको क्या समझना है कि ये जो आप रजिस्ट्रेशन कंप्लीट कर लोगे ना तो आप ऑटोमेटिक लॉग आउट हो जाओगे, ठीक है। फिर दोबारा से आपको लॉग इन करना पड़ेगा। तो लॉग इन करने के लिए क्या करना है मैं एक बार दिखा देता हूँ कि मैं लॉग इन मतलब क्या बोलना चाह रहा हूँ। यहाँ पर ये वाला जो पेज खुला था इसमें याद है मैंने क्या, मैंने ये न्यू रजिस्ट्रेशन पे क्लिक किया था, लेकिन जब आप रजिस्ट्रेशन कर लोगे उसके बाद आपको वापस इसी पेज पे आना है और इसमें फिर यहाँ पर एप्लीकेशन नंबर डालोगे, पासवर्ड डालोगे और यहाँ पर ये जो नीचे कैप्चा दिया हुआ है सिक्योरिटी पिन जिसको कहते हैं E A six eight nine eight जो भी है, उसको आप टाइप करके साइन इन करोगे, ठीक है। तो वो अभी करेंगे लेटर में, जब तक रजिस्ट्रेशन नहीं होगा तब तक तो अपन कुछ कर ही नहीं सकते। तो पहला प्रोसेस तो अपना रजिस्ट्रेशन का ही है।
आगे बढ़ते हैं। तो आपको एप्लीकेशन एप्लीकेशन नंबर डालना है, अपना पासवर्ड डालना है और उसके बाद आप क्या करोगे, आपको बहुत सारे फ़ोटोज़ वगैरह अपलोड करने हैं। तो क्या क्या अपलोड करने हैं यहाँ पर लिखा हुआ है, तो ये सारा आप फटाफट पेन कॉपी में लिख लो क्या क्या डालना है। कैंडिडेट्स फोटोग्राफ, थंब, तो थंब मतलब आपको अपने अंगूठे का भी मार्क, मतलब आपको अंगूठे का मार्क भी ऐसे प्रिंट करके कहीं पर, मतलब आप ये काम करना ना, वो ले आना, वो नीली वाली जो इंक वाली आती है ना जिसमें से थंब प्रिंट लगाते हैं, उससे थंब प्रिंट लगाना और उसकी फ़ोटो खींच के स्कैन करके अपलोड करना है। सिग्नेचर भी आपको डालना है। डोमिसाइल सर्टिफिकेट, इसका मतलब होता है आप जहाँ पर रहते हो ना उसका उसका सर्टिफिकेट, आपका प्रूफ कि भैया आप रहने वाले कहाँ के हो। जैसे आप मान लो फॉर एग्जांपल महाराष्ट्र के हो तो महाराष्ट्र का डोमिसाइल सर्टिफिकेट आपको लगेगा। डेट ऑफ बर्थ का सर्टिफिकेट लगेगा, वो ज़रूर बनवा लेना, अगर नहीं बनवाया है तो जल्दी से बनवा लो क्योंकि थर्टीन नवंबर को लास्ट है। कैटेगरी सर्टिफिकेट उनके लिए ही है जिनके कैटेगरी में कुछ उनको मिल रहा है। जनरल हो आप तो कैटेगरी सर्टिफिकेट का ज़रूरत नहीं है। एस सी एस सी हो तो आप कैटेगरी सर्टिफिकेट भी जमा कर देना, अदरवाइज आपको रिजर्वेशन का फ़ायदा नहीं मिलेगा। और अगर आप ओबीसी हो तो ओबीसी में दो टाइप के ओबीसी होते हैं, एक होता है एन एल एन सी एल और एक होता है सी एल। सी एल मतलब होता है क्रीमी लेयर और एक होता है नॉन एन सी एल मतलब नॉन क्रीमी लेयर। तो अगर आप ओबीसी एन सी एल हो तभी आपको सर्टिफिकेट जमा करने की ज़रूरत है, अदरवाइज नॉर्मल ओबीसी हो आप, क्रीमी लेयर वाले हो, यानी कि आपके पास एन सी एल का सर्टिफिकेट नहीं है तो कोई दिक्कत की बात नहीं है, आपको ऐसे भी कोई रिजर्वेशन नहीं मिलेगा। तो certificate OBC NCL and ST and SC, तो तीन टाइप की कैटेगरी वालों को यहाँ पर अप्लाई करना है अपना सर्टिफिकेट। उसके बाद आता है स्कूल सर्टिफिकेट, जो क्लास फिफ्थ के होगी, जो आपको चाहिए होगी, पर ये तभी चाहिए होगी जब आप एक नए Sainik School में अप्लाई कर रहे होगे होगे तो। ये जो नए Sainik School, इसका कॉन्सेप्ट क्या है मैं बता देता हूँ थोड़ा सा, ताकि आपको थोड़ा आइडिया रहे। पॉइंट ये था कि जो आपके पुराने Sainik School से टोटल 33 Sainik School थे। कितने Sainik School से? 33। ये 33 Sainik School के अलावा भी गवर्नमेंट ने क्या किया है, जो प्रीवियसली प्राइवेट स्कूल्स थे या गवर्नमेंट स्कूल्स थे जो Sainik School नहीं थे, उनके साथ मर्ज करके उनको भी Sainik School में तब्दील कर दिया और उनको बोल दिया न्यू Sainik School. अब क्योंकि न्यू Sainik School मर्ज्ड है, मतलब कि ऐसे स्कूल्स हैं जो पहले से एग्जिस्ट कर रहे थे, तो उनके भी क्लास फिफ्थ फोर्थ थर्ड के बच्चे रहे होंगे ना, तो उनको भी तो आगे बढ़ना है। तो ऐसे में क्या होगा कि प्रॉपरली न्यू Sainik School पुराने Sainik School की तरह बिहेव नहीं कर सकते हैं। बट हाँ, ये एडवांटेज है कि अगर आपको पुराने Sainik School में सिलेक्शन नहीं मिल सकता, अगर आपको लग रहा है चांसेस कम है, तो एटलीस्ट न्यू Sainik School में थोड़ा बहुत चांस है कि Sainik School जैसा कुछ कुछ सीखने को मिल जाएगा। तो जिनको जिन्होंने नए Sainik School के जो फॉर्म भरेंगे ना अभी रजिस्ट्रेशन करते टाइम, उनको ही स्कूल सर्टिफिकेट क्लास फिफ्थ का चाहिए होगा, अदरवाइज नहीं चाहिए होगा। जो फोटो है आपकी, जो पासपोर्ट साइज फोटो है, उसके लिए ब्लैक एंड वाइट जो है वो कलर कैसा होना चाहिए फोटोग्राफ का, कलर में होना चाहिए या तो फिर ब्लैक एंड व्हाइट होना चाहिए। तो कलर वाला भी चलेगा, ब्लैक एंड व्हाइट भी, उसमें कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन बिना मास्क के होना चाहिए। और उसमें पूरा का पूरा फेस आना चाहिए, आपके ईयर्स आने चाहिए और बैकग्राउंड पीछे में वाइट रखना है। बैकग्राउंड पीछे में वाइट रखिएगा, ग्रीन या ब्लू मत रखिएगा। कई सारे फोटो शॉप फोटो वाले दुकान पे जाओगे तो ग्रीन कलर का पीछे बैकग्राउंड रखते हैं, उनको बोल दीजिएगा उसको वाइट कर देंगे। आ, उसका जो फॉर्मेट है वो जेपीजी फॉर्मेट होना चाहिए। जनरली फोटोज़ आपके जेपीजी ही फॉर्मेट में मिलते हैं, अगर नहीं है तो आप कन्वर्ट कर सकते हो किसी भी सॉफ्टवेयर या ऐप से। और उसका जो साइज़ है वो टेन के बी से टू हंड्रेड के बी करना, ये बहुत बड़ा इशू है, क्योंकि ज़्यादातर आप जो फोटोज़ क्लिक कराते हो वो एक एम बी, डेढ़ एम बी, मतलब हाई क्वालिटी वाले रहते हैं, उनको छोटा करना पड़ेगा, कंप्रेस करना पड़ेगा। कंप्रेस करने के लिए आप माइक्रोसॉफ्ट पेंट का यूज़ कर सकते हो, या फिर आपको इंटरनेट पे आप गूगल कर लेना कि कंप्रेस फोटो, और फिर उसके बाद आपके पास ऑप्शन आ जाएगा, उसमें आप ये टाइप कर देना कि आपको टू हंड्रेड से कम का साइज़ का चाहिए। फिर थंब जो है, थंब जो है वो भी आपका जेपीजी फॉर्मेट में रहना चाहिए, पर उसका साइज़ और कम होना चाहिए, थ्री के बी से लेकर थर्टी के बी तक का। के बी ये जो है ये साइज़ होता है, जैसे आपने एम बी, जी बी सुना होगा ना, जी बी, एक जी बी, दो जी बी, ये स्पेस होता है ना, तो साइज़ है वो। तो ऐसे ये के बी किलो बाइट होता है, ये भी साइज़ बताता है। फिर जो सिग्नेचर है आपका वो भी जेपीजी फॉर्मेट में होना चाहिए, और ये भी फोर के बी से थर्टी के बी के बीच में होना चाहिए। Size of the scan photo of the certificate should be between fifty K B and three hundred K B. तो जो आप सर्टिफिकेट जमा करोगे ना, उसका भी साइज फिफ्टी के बी से थ्री हंड्रेड के बी के बीच में होना चाहिए। वो अगर दिक्कत आते हैं तो वो दिक्कत आप आराम से सॉफ्टवेयर से या गूगल करके आप सर्च करके आप कंप्रेस कर सकते हो किसी भी फाइल को, जो बड़ा साइज का उसको छोटा का बना सकते हो। यहाँ पर एक चीज़ इंपॉर्टेंट याद क्या रखना है, upload the correct photograph, thumb, signature and certificate as the facility for correction will not be given. अब यहाँ पर ये क्या बोलना चाह रहा है कि कई बार देखना, आप देखना लास्ट बार भी, लास्ट ईयर का भी आप देखोगे तो जब आपका फॉर्म जब कंप्लीट हो जाता है, मतलब जैसे अभी फॉर एग्जांपल तीस नवंबर को कंप्लीट हो जाएगा फॉर्म भरने का डेट, उसके कुछ दिन बाद ना करेक्शन का पीरियड आता है, दो तीन दिन का, दो तीन दिन का टाइम दिया जाता है लोगों को करेक्ट करने के लिए। अगर उन्होंने कोई बाई मिस्टेक कोई चीज़ गलत टाइप कर दी, नाम का स्पेलिंग गलत हो गया था या डेट ऑफ बर्थ गलत डाल दिया, इस टाइप की कुछ चीज़ें होती हैं, वो उनको बोला जाता है कि आपको मौका दे रहे हैं सुधारने को, लेकिन वहाँ पर एक चीज़ आप नहीं सुधार सकते हो। और वो क्या नहीं सुधार सकते हो, आप वहाँ पर फोटोग्राफ जो है वो फोटोग्राफ अपना चेंज नहीं कर सकते, अपना जो थंब प्रिंट है, सिग्नेचर है और सर्टिफिकेट्स है, इन चीज़ों को आप करेक्शन नहीं कर पाओगे। तो वहाँ पर एक ये इशू आने वाला है, ठीक है। उसके बाद स्टेप थ्री जो आता है वो है the candidate has to select. तो पहला स्टेप था रजिस्ट्रेशन, दूसरा था एप्लीकेशन फॉर्म भरना जिसमें आपने अपने पूरे सर्टिफिकेट दिए, फोटो दिए, और थर्ड स्टेप है पेमेंट करने का, फीस का। तो वो डेबिट कार्ड से, क्रेडिट कार्ड से, यूपीआई से, जो बहुत अभी आजकल बहुत ट्रेंड पे चल रहा है, यूपीआई सब यूज़ करते हैं, तो यूपीआई से आप कर सकते हो। नेट बैंकिंग का ऑप्शन है, तो मोस्ट प्रोबेबली आप या तो डेबिट कार्ड से ही करोगे या तो यूपीआई से करोगे, ज़्यादातर लोग इसी का यूज़ करते हैं। इससे आप पेमेंट फ़ी कर सकते हो, उनका फ़ी का पेमेंट कर सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं होगी। सिक्स फिफ्टी रुपीज़ का जनरल के लिए, ओबीसी के लिए है, एस टी एस सी के लिए फाइव हंड्रेड का फीस है। फाइव हंड्रेड का फीस में दस बीस रुपये एक्स्ट्रा जुड़ेगा जीएसटी का, वैसे ही सिक्स फिफ्टी में टेन फिफ्टीन रुपीज़ जुड़ेगा आ, आपके।
जीएसटी का, तो उस पर ऐसा डाउट नहीं आना है कि सर ये ज़्यादा पैसा काट लिया, दस बीस रुपये is not a big amount. उसके बाद देखना आपके कुछ इंस्ट्रक्शंस दिए हैं पासवर्ड के रिगार्डिंग, तो ये मैं फटाफट आपको मैं समझा देता हूँ। देखिए ऑनलाइन फॉर्म जो फिलिंग है, ठीक है, तो कैंडिडेट को सबसे पहले तो एक पासवर्ड चूज करना है और एक सिक्योरिटी क्वेश्चन चूज करना है, तो ये आपकी चॉइस रहेगी। जो सिक्योरिटी क्वेश्चन रहेगा उसके साथ ही आपको आंसर भी उसका चूज करना है। जैसे मान लो सिक्योरिटी क्वेश्चन में था कि मेरे बचपन का नाम क्या है, तो मेरे बचपन का नाम क्या है, सिक्योरिटी क्वेश्चन का आंसर आपको खुद ही डालना है, वो आंसर आप अपने मन से डाल देना, है ना। ज़रूरी नहीं है आप असली वाला ही डालो, आप चाहो तो कुछ भी डाल सकते हो रैंडमली। जैसे अगर मेरा मेरा असली मेरा बचपन का नाम था मोन्टू, पर हो सकता है मैं मोन्टू की जगह गोलू डाल दूँ, है ना, वो आपकी चॉइस रहेगी। Candidate is advise to record और remember their password for all future login. तो मैंने आपको बताया ना, ये वाला जो ऑप्शन था, यहाँ पर जब आप लॉगिन करोगे तो आपको बार बार पासवर्ड डालना पड़ेगा और एप्लीकेशन नंबर डालना पड़ेगा, तो ये दोनों तो आपको याद होना ही चाहिए, तो ये दोनों याद रखिएगा ध्यान से। सेकंड पॉइंट में बोल रहा है कि for subsequent logins candidates will be able to log in directly with their respective system generated application number and chosen password. मतलब एप्लीकेशन नंबर और पासवर्ड से आप आराम से लॉगिन कर सकते हो, कुछ भी चीज़ चेक करने के लिए या कुछ चेंज करना है आपको अपने एप्लीकेशन फॉर्म में से। तो candidate is advise not to disclose और share their password with anybody. उन्होंने बोला कि आप किसी के साथ भी अपना पासवर्ड या फिर पासवर्ड किसी के साथ भी शेयर ना करें, और कभी भी ऐसा नहीं होगा कि एनटीए वाले या एनआईसी वाले आपको कॉल करें और या फिर आपसे बोलें कि पासवर्ड बताओ, या या अगर आपका पासवर्ड आपने किसी को बताया है और फिर कुछ गड़बड़ होता है तो फिर आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, एनटीए वालों की रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं होगी। मतलब एनटीए वाले बोल रहे हैं कि हमारे साइड से पासवर्ड सिक्योर है, हम आपका पासवर्ड किसी से शेयर नहीं करेंगे, आप अपना पासवर्ड किसी और के साथ शेयर मत करना। अब शेयर करते हो तो उन्हीं के साथ करना, जैसे भैया दीदी या जो भी आपके ट्रस्टवर्दी लोग हैं। फिर आता है candidate can change his और her password after login if desired. तो पासवर्ड ऐसा चीज़ है कि आप बदल सकते हो बार बार, ठीक है। तो अगर आपको लग रहा है किसी को पासवर्ड पता चल गया है, गड़बड़ हो जाएगा, तो आप पासवर्ड चेंज कर लेना। फिर candidate should remember to log out at the end of their session so that the particulars of the candidates can not be tampered और मॉडिफाइड बाय अनऑथराइज्ड पर्सन। यहाँ पर क्या बोलना चाह रहा है मैं बता देता हूँ। आप जब भी लॉग इन करोगे ना, जाने से पहले लॉग आउट करना। क्यों लॉग आउट करने के लिए बोलते हैं? स्पेशली उनके लिए बोलते हैं जो लोग बाहर कैफ़े वगैरह में जाके या दूसरे की दुकान में जाके ओपन कर रहे होते हैं। क्योंकि अगर मान लो आपने लॉग आउट नहीं किया, जैसे आप आप फेसबुक ही अगर चलाते हो और फेसबुक में आपने लॉग आउट नहीं किया, तो सामने वाला तो जब खोलेगा तो उसका फे, आपका फेसबुक उसको मिल जाएगा आराम से। तो आप क्या करते हो, जब भी फेसबुक खोलते हो किसी और के फ़ोन में तो वहाँ से लॉग आउट भी करते हो, है ना। वैसे यहाँ पर भी आपको लॉग आउट करना है। पासवर्ड रखने का एक प्रोसेस है, हर एक चीज़ आप पासवर्ड नहीं डाल सकते। अगर आपका मन है नरेंद्र मोदी डालने का एज अ पासवर्ड, तो आप नरेंद्र मोदी पासवर्ड में नहीं डाल सकते हो। क्यों नहीं डाल सकते हो? क्योंकि उसका एक प्रोसेस है, उसमें क्या क्या जरूरत है ये मैं बता देता हूँ, यहाँ पर लिखा हुआ है। पहला तो यार आठ से लेकर तेरह कैरेक्टर लॉन्ग होना चाहिए, तो कम से कम आठ कैरेक्टर का होना चाहिए, ठीक है। दूसरा क्या है कि उसमें कम से कम एक अपर केस होना चाहिए, मतलब एक कैपिटल लेटर में होना चाहिए, एक एक से ज़्यादा भी हो सकता है।
एक लोअर केस होना चाहिए कम से कम, मतलब एक स्मॉल लेटर में भी होना चाहिए कम से कम, और उसमें एक नंबर भी आपको रखना पड़ेगा, और उसके अलावा एक कम से कम स्पेशल कैरेक्टर जैसे एट द रेट, हैशटैग या फिर ये डॉलर वाला साइन या फिर परसेंट वाला साइन या स्टार हो गया। तो इस टाइप के आपको एक कम से कम एक स्पेशल कैरेक्टर, कम से कम एक नंबर और कम से कम एक अपर केस एंड एक लोअर केस होने चाहिए, और कैरेक्टर कम से कम आठ लॉन्ग होने चाहिए। तो ये इस टाइप का पासवर्ड आप आराम से रख सकते हो, इस टाइप का रख सकते हो। जैसे मान लो मेरे को नरेंद्र मोदी को ही पासवर्ड डालना है तो मैं क्या करूंगा, एट द रेट, तो उसमें स्पेशल कैरेक्टर आ गया एट द रेट, उसमें नरेंद्र मोदी में कैपिटल एन रख दूंगा और एम को कैपिटल रख दूंगा, बाकी स्मॉल रख दूंगा, तो लोअर केस और अपर केस दोनों आ गए, और लास्ट में लिख दूंगा नरेंद्र मोदी फाइव, तो ये नंबर भी आ गया एक। तो इस तरीके से मेरा पासवर्ड क्लियर बन जाएगा। रीसेट कैसे करना है पासवर्ड, उसके लिए भी एक ऑप्शन दे रखा है। आपको एक सिक्योरिटी क्वेश्चन का भी ऑप्शन देगा अभी रजिस्ट्रेशन करते टाइम, उसमें जो भी आंसर आप लिखोगे और वो क्वेश्चन उसको याद रखिएगा। जब आप क्या करते हो, जब आप फॉरवर्ड पासवर्ड करोगे चेंज करने के लिए, तो उस केस में आपको ये एसएमएस किया जाएगा आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे, उस एसएमएस से आप यूज़ करके पासवर्ड चेंज कर सकते हो, और आपको अपना ये सिक्योरिटी क्वेश्चन भी आपको आंसर देना पड़ेगा। साथ में आपको एक ईमेल पे लिंक आएगा, उसको यूज़ करके भी आप चाहो तो पासवर्ड चेंज कर सकते हो। तो नॉट अ बिग डील। अभी अगर आपने फेसबुक, इंस्टाग्राम या कोई भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म आपने यूज़ किया या बैंकिंग यूज़ किया तो आपको आइडिया होगा पासवर्ड चेंज करना is not a big deal अगर आपके पास आपका फ़ोन नंबर है तो। The application number printed on the computer generated confirmation page must be mentioned in all such correspondence. It is therefore essential to note down the application number printed on the confirmation page. तो confirmation page जो आपका आएगा ना, उसको उसमें एप्लीकेशन नंबर जो लिखा होगा उसको लिख भी लेना आप। मैंने बोला ना आपको एप्लीकेशन नंबर, पासवर्ड और सिक्योरिटी क्वेश्चन याद रहना चाहिए। तो एप्लीकेशन नंबर बाद में जनरेट होगा, अभी तुरंत नहीं मिलेगा। रजिस्ट्रेशन करोगे तब जनरेट होगा। तो रजिस्ट्रेशन के बाद जब जनरेट होगा तो वो पेज को स्क्रीनशॉट ले लेना या फिर पीडीएफ डाउनलोड कर लेना, प्लस उसको कहीं पर लिख भी लेना फटाफट पेन कॉपी से, ठीक है। तो ये चलो ये हमने पढ़ लिया। इसके बाद अपन यहाँ पर I agree वाला ये टिक कर देता हूँ कि हाँ ठीक है भैया हम भरने जा रहे हैं, और क्लिक टू प्रोसीड करने जा रहा हूँ। आई थिंक टाइम काफ़ी ज़्यादा हो गया है, बीस मिनट का वीडियो हो चुका है, बट ठीक है अभी पूरे डिटेल्स अपन बात कर रहे थे। uh, यहाँ पर आपको कुछ नहीं करना है। यहाँ पर देखो आप फटाफट से अभी देखो रजिस्ट्रेशन वाला फर्स्ट स्टेप चल रहा है, तीन स्टेप है। पहला रजिस्ट्रेशन फॉर्म, दूसरा है आप लोगों का एप्लीकेशन फॉर्म के बाद ये रजिस्ट्रेशन है पहला प्रोसेस, दूसरे स्टेप में आपको एप्लीकेशन फॉर्म भरना है, आपको अपने फोटो वगैरह अपलोड करना है, और उसके बाद फिर लास्ट ऑप्शन है फी पेमेंट का। तो सबसे पहले आप इसको रजिस्ट्रेशन करोगे, यहाँ पर बच्चे का नाम लिखना है स्टूडेंट का, आ, उसके बाद फिर आप यहाँ पर उनके फादर का नेम लिखोगे, उसके बाद यहाँ पर उनकी मदर का नेम लिखोगे, आ, फिर नीचे जाओगे तो आप यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ लिखना है आपको, उसके बाद आपको उनका जेंडर लिखना है मेल फीमेल। फिर आइडेंटिफिकेशन में देखिए यहाँ पर पैन कार्ड है, मेरे को नहीं लगता पैन कार्ड किसी बच्चे का बना होगा, जनरली लोग अठारह के बाद ही बनवाते हैं, हालांकि कम में भी बन सकता है। राशन कार्ड विद फोटोग्राफ है, अगर वो भी नहीं कोई दिक्कत नहीं। पासपोर्ट भी शायद ही किसी का बना होगा, है ना, जो बाहर घूमते रहते हैं दूसरे देश में वो भी बनवाते हैं। तो मेन आपके पास रह गया स्कूल आईडी कार्ड या फिर any other valid government identity photograph. School ID card में अगर आपका फोटो है तो अच्छी बात है, तो फिर आप रख लो, अगर वो नहीं है तो आप क्या करो, आधार कार्ड को आप यूज़ कर सकते हो यहाँ पर, एनी अदर वैलिड कार्ड में, ठीक है। और आधार कार्ड अगर नहीं मिलता है तो भी कोई बात नहीं, उसके अलावा और भी अगर कोई ऐसी गवर्नमेंट की डॉक्यूमेंट है जिसमें आपका फ़ोटो भी प्रेजेंट है और एक आइडेंटिफिकेशन नंबर भी दिया हुआ है, जैसे आधार कार्ड में आप देखना एक नंबर दिया रहता है, आई थिंक बारह या सोलह डिजिट का रहता है, वो आप डाल सकते हो यहाँ पर। फिर उसके बाद ये पेरेंट का, सॉरी ये आपके एड्रेस है, प्रेजेंट एड्रेस, मतलब आप जहाँ पर अभी रहते हो प्रेजेंटली वो एड्रेस आप आराम से लिख सकते हो, लोकेलिटी, यहाँ पर अपने कंट्री का नाम, फिर स्टेट का नाम, ऑफ कोर्स कंट्री तो इंडिया ही है, है ना, इसमें तो ऑप्शन देना ही नहीं चाहिए था। तो यहाँ पर फिर आप अपना, जैसे मैं छत्तीसगढ़ का हूँ तो यहाँ पर आप छत्तीसगढ़ डाल सकते हो। फिर ये जिला डिस्ट्रिक्ट में आप डाल सकते हो, डिस्ट्रिक्ट में जैसे मेरा सूरजपुर, मैंने सूरजपुर डाल दिया। उसके बाद पिन कोड यहाँ पर डाल देना, ईमेल एड्रेस जो है वो भी डाल सकते हो, नहीं भी डालोगे तो चलेगा, बट डाल के रखो बेटर है, क्योंकि उससे आपका पासवर्ड अगर गुम होता है तो वो रिकवर करने में फ़ायदा होगा, और बाकी डिटेल्स भी आपको ईमेल कर दी जाती हैं। फिर वही सेम ईमेल यहाँ पर दोबारा डाल देना। उसके बाद यहाँ पर आपका फ़ोन नंबर है, फ़ोन नंबर फ़ोन नंबर यहाँ पर आप मोबाइल नंबर अपना दोनों डाल सकते हो। और उसके बाद आगे चल के आप देखोगे तो ये फ़ोन नंबर डाल देना। एक्चुअली मैं यहाँ पर थोड़ा सा घबरा गया क्योंकि यहाँ पर मेरा रियल नंबर शायद शेयर हो रहा था, तो वो ठीक है, कोई बात नहीं, अभी ऐसा कोई भी चैनल इतना वायरल तो हुआ नहीं है कि कोई परेशान करेगा फ़ोन कर करके। Moving on moving on to phone number डाल दिया और फिर आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर लैंडलाइन नंबर आपको डालने की ज़रूरत नहीं है, अगर आपके पास नहीं है तो है तो डाल दो। फिर यहाँ पर अगर आपका जो प्रेजेंट एड्रेस है वही सेम एड्रेस आपके परमानेंट एड्रेस है, मतलब आपका परमानेंट घर ही है जहाँ पर आप रह रहे हो अभी प्रेजेंटली, तो ये सेम एज प्रेजेंट में कर देना। और अगर इन केस आपका ये अलग अलग है, मतलब मान लो आप अभी दिल्ली में रह रहे हो पर आपका एक्चुअल घर मुंबई में है, तो यहाँ पर मुंबई वाला एड्रेस डाल देना, ठीक है। और अगर सेम में है तो यहाँ पर सेम में क्लिक करना, ऑटोमेटिक जो ऊपर भरा था यही नीचे में सेम टू सेम भर जाएगा। फिर आपको एक पासवर्ड चूज़ करना है, आराम से यहाँ पर पासवर्ड चूज़ करो। ये वही मैंने वो जो बताया था ना तरीका कि क्या क्या होना चाहिए, कि अपर केस भी होना चाहिए, लोअर केस भी होना चाहिए, न्यू नंबर भी होना चाहिए। तो पासवर्ड डाला, उसको वापस से कंफर्म किया, फिर एक सिक्योरिटी क्वेश्चन, तो उसमें चार पांच क्वेश्चन दिए हुए हैं, जैसे कि आ, कौन सा वेबसाइट है जो आप रेयरली विजिट करते हो, या आपके पहले स्कूल का नाम, या आपके नेबर के पेट का नाम। तो ये पांच में से कोई एक सवाल करना है, उसका आंसर डाल देना यहाँ पर। फिर सिक्योरिटी पिन में ये जो नीचे लिखा हुआ है इसको लिख के आपको सबमिट करना है, ठीक है। सबमिट करने के बाद, हालांकि ये सबमिट होगा नहीं क्योंकि मैंने कुछ अभी भर नहीं रखा है यहाँ पर, सारा चीज़ ये भरना पड़ेगा पहले मैं मुझे, तो मैं तो अभी रजिस्ट्रेशन नहीं कर सकता हूँ क्योंकि मेरी तो एज, मैं तो sainik school में पढ़ के निकल चुका। तो इसके बाद जो सेकेंड प्रोसेस है बहुत टफ नहीं है, अगर टफ होगा तो आप लोग मेरे को WhatsApp कर सकते हो, मैं नेक्स्ट वीडियो बना दूंगा इसको फिलअप करके, एक किसी स्टूडेंट का आईडी फिलअप करके या फिर कोई फेक आईडी बना के। बट अभी फ़िलहाल आप इतना समझो कि ये प्रोसेस करने के बाद आपको कन्फर्मेशन पेज आएगा, उसमें आपका एप्लीकेशन नंबर ऊपर में लिखा होगा, ठीक है, और एप्लीकेशन नंबर कहीं इधर लेफ्ट या राइट में लिखा होगा, वो एप्लीकेशन नंबर उतार लेना। उसके बाद आप लॉग आउट हो जाओगे और फिर से इस पेज में जाना, यहाँ पर एप्लीकेशन नंबर भरना, पासवर्ड भरना, सिक्योरिटी पिन भरना, ये जो नीचे लिखा है साइन इन करना।
उसके बाद क्या होगा, उसके बाद एक नया फॉर्मेट का पेज खुलेगा। उस पेज में जाके आप क्या कर सकते हो, सिंपली आपको डिटेल्स पूछेगा कि फ़ोटो बच्चे का डालो, बच्चे का थंब प्रिंट डालो, बच्चे का सिग्नेचर डालो। वहाँ पर आप सारे पीडीएफ अपलोड कर सकते हैं डिमांड के हिसाब से। फिर उसमें जब नेक्स्ट ऑप्शन करोगे तो फ़ी पेमेंट का आएगा और fee payment is very easy, आप यूपीआई वगैरह आराम से यूज़ करना, कुछ भी यूज़ कर लेना, डेबिट कार्ड वगैरह भी आप यूज़ कर सकते हो और वहाँ से आपका पेमेंट कंप्लीट होगा। लास्ट में आपको कंफर्मेशन पेज आएगा पेमेंट का, उसकी रिसिप्ट डाउनलोड कर लेना, ठीक है, ताकि बाद में कुछ इशू हो तो आप दिखा सकते हो कि हमने तो पेमेंट किया था। और फाइनली आपका हो गया फॉर्म कंप्लीट भर गया। अब क्या होगा, दो तीन दिन बाद या कुछ दिन बाद, दो तीन दिन के लिए है ना, आपको करेक्शन विंडो खुलेगा। करेक्शन विंडो के लिए आपको क्या करना है, फिर से इसी पेज में आके आपको एप्लीकेशन नंबर और पासवर्ड डालना है और आप सिंपली करेक्शन विंडो से आप अपना आईडी में जाके आपका कुछ नाम या कुछ डेट ऑफ बर्थ बदलना है, जो गलती भर गया था उसको फिर से भर सक बदल सकते हो। तो ये एक बार फॉर्म भरने के बाद अभी नहीं बदलेगा ये, जब करेक्शन विंडो आएगा तभी बदल पाओगे, तो उस टाइम पे आप अपडेट कर सकते हो। और फिर आपको फाइनली एडमिट कार्ड मिलेगा। एडमिट कार्ड की डेट्स अभी रिवील शायद नहीं हुई हैं, तो एडमिट कार्ड जैसे ही आएगा मैं आप लोगों को WhatsApp पे और यूट्यूब पे आके मैं बता दूंगा। तो यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब कर लो ताकि मैं यहाँ पर सारे अपडेट्स देता रहूँ। एडमिट कार्ड आते ही आपको पता चल जाएगा आपका सेंटर कहाँ है एग्जाम का, और आप आराम से आठ जनवरी को अपना एग्जाम दे सकते हो। बाकी अगर आप Sainik School का प्रिपरेशन कर रहे हो, अगर आपको लगता है कि आपकी प्रिपरेशन में कमी रह गई है या आपको पूरा सिलेबस कंप्लीट नहीं हुआ है, तो आप हमारा फौजी बैच इनरोल कर सकते हो। फौजी बैच इनरोल करने के लिए आपको हमारा ऐप डाउनलोड करना है, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। Edu mansion नाम का ऐप है, वहाँ पर आपको फौजी बैच नाम का बैच मिलेगा, उसको परचेज करिए और आपको हमारे सारे Video Lectures और सारा का सारा क्वेश्चन बैंक सब आपको अवेलेबल हो जाएगा, ताकि आप अपना प्रिपरेशन करके एग्जाम में फोड़ सकते हैं। और चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि सिलेक्शन के बाद भी मेडिकल वगैरह से रिलेटेड कोई भी डेटा या कोई भी जानकारी देनी होगी तो मैं आपको दे दूंगा। चलिए फिर धन्यवाद, जय हिंद।